Anamayam के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। ठंड का मौसम चल रहा है, ये मौसमी खांसी बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रही है। सारी प्रिकॉशन लेते हुए, सारे काम करते हुए, दवाई इत्यादि का सेवन करते हुए भी खांसी से छुटकारा नहीं मिल रहा है। जो इस तरह की pollution और बदलते मौसम की खांसी है, उसको ठीक किस तरह से किया जाए, आज मैं आपको बताता हूं कि प्राणायाम के द्वारा इस खांसी को किस तरह से ठीक कर सकते हैं। Bhastrika एक ऐसा प्राणायाम है जिसके द्वारा हम इस बदलने वाले मौसम की जो खांसी है इसको हम ठीक कर सकते हैं। यदि आपको बदलते मौसम की खांसी है, इस तरह की आवाज़ बार बार आती है <coughs> तो हमें Bhastrika का अभ्यास इस तरह से करना चाहिए। सांस को पूरी तरह से अंदर भरेंगे, जितना हो सके पाँच सेकंड के लिए यहाँ पर होल्ड करेंगे और फिर तेजी से सांस को छोड़ देंगे एक झटके के साथ। नाक से ही सांस लेना है, नाक से ही सांस छोड़ना है। और इस तरह से ग्यारह स्ट्रोक्स Bhastrika के लगाने हैं। दस स्ट्रोक्स लगाने के बाद जो हमारा ग्यारहवां स्ट्रोक्स होगा वहां पर हमें Mahabandh का अभ्यास करना है। मान लीजिए यह ग्यारहवां स्ट्रोक है, Mahabandh. धीरे धीरे वापिस आएंगे। Mahabandh की वीडियो आप मेरे YouTube चैनल पर देख सकते हैं, जो मैंने आई बटन पर डाल दिया है।
इस तरह से तीन राउंड्स Bhastrika के यदि हम करते हैं तो निश्चित तौर पर हमें बदलते मौसम की खांसी में रिलीफ मिलता है। इसके साथ साथ Ujjayi pranayam आप अवश्य ही कीजिए। Ujjayi pranayam basically vocal cord से रिलेटेड है और जो हमारी सांस की नली है उसके कंजेशन की वजह से ही हमें बार बार खांसी आती है। जब आप Ujjayi pranayam करेंगे तो ये कंजेशन दूर हो जाता है और हमें खांसी में रिलीफ मिल जाता है। तो ये दोनों Pranayam, Bhastrika और साथ में Mahabandh और उज्जयी, इनका अभ्यास यदि आप करेंगे तो बार बार होने वाली मौसमी खांसी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आशा है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए सादर प्रणाम, आरोग्यवान भवतु।